C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar.
पाठ आठ, सत्रिया और बिहू, पृष्ठ संख्या पचहत्तर। Satriya Aur Bihu Nirtya. भारत एक विशाल देश है। इसकी Rang- Birangi, सुंदर, Pracheen और जीवन से भरी संस्कृति पूरी दुनिया में अनोखी है। भारत के प्रत्येक स्थान का नृत्य, संगीत, कला, खान-पान, भाषा, पहनावा, रहन-सहन के तरीके सब कुछ इतना मोहक है कि पूरी दुनिया से लोग भारत की ओर खींचे चले आते हैं। इस पाठ में भी एक परिवार एक दूसरे देश से भारत में आया है। आइए पढ़ते हैं कि वे कौन हैं, भारत में कहाँ से आए हैं और क्यों आए हैं।
एंजेला Landon के जाने माने इलाके केंजिंगटन में रहती थी। उसका स्कूल घर से दूर नहीं था। उसका कोई सगा भाई बहन भी नहीं था। उसे जेम्स और कीरा नाम के दोस्तों के साथ समय बिताना पसंद था। वे सब आपस में मिलकर कई काल्पनिक खेल खेला करते थे। उन्हें ऐसी कहानियों का पात्र बनने में मजा आता था जिनमें दूर दराज की दुनिया का जिक्र हो। एंजेला को हर उस कहानी से प्यार था जिसमें उसे ताजमहल, Efil Tower या Cologium की यात्रा पर जाना हो। उसे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि जल्दी ही यात्राओं की उसकी ये कहानियां सच साबित होने वाली हैं। एंजेला की मां अलेक्जेंड्रा एक Documentry फिल्म निर्माता थीं। उन्हें Landon की ब्रिटिश अकादमी से असम की नृत्य Prampara पर एक Documentry बनाने के लिए वित्तीय मदद दी गई थी। पेचीदा बात ये थी कि उनके पास इस काम को पूरा करने के लिए सिर्फ एक महीने का वक्त था।
पृष्ठ संख्या छिहत्तर।
उन्होंने एंजेला के स्कूल से उसकी बसंत की छुट्टियों को एक हफ्ते और बढ़ाने की अनुमति ले ली, जिससे एंजेला और उसके पिता ब्रायन भी उनके साथ जा सके। एंजेला बहुत जल्दबाजी में बनाई गई इस यात्रा की योजना से हैरान थी, पर उसकी माँ समय से ये काम पूरा कर सके, इसलिए वे सभी जल्दी ही तैयार हो गए।
पृष्ठ के मध्य भाग में एक मानचित्र है। मानचित्र में विभिन्न देश हैं। इस मानचित्र में Landon से गुवाहाटी तक की हवाई जहाज के सफर को चौदह घंटे चालीस मिनट में बताया गया है।
जब तक एंजेला कुछ समझ पाती, तब तक वो Landon से नई दिल्ली होते हुए गुवाहाटी की उड़ान पर थी।
यात्रा के दौरान माँ ने एंजेला को असम की खूबसूरती के बारे में कुछ बातें बताईं। असम भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में है, जिसे अपने वन्य जीवन, रेशम और चाय के बागानों के लिए जाना जाता है। इसके साथ असम में नृत्य की भी एक समृद्ध Prampara है। अलेक्जेंड्रा की Documentry के केंद्र में असम के जनजीवन में नृत्य के महत्व को तलाशना था। वे जब यहाँ आ रहे थे, तब अप्रैल का महीना चल रहा था। असम में ये नए साल का वक्त होता है। बसंत के आने की खुशी में वे सभी एक त्योहार मनाते हैं, जिसे बिहू कहा जाता है। एंजेला उसी रात इसे देखने जाने वाली थी। गुवाहाटी के एक होटल में सामान्य होने के बाद वे उसी शाम पास के एक गाँव मलंग में गए। गाँव पहुँचने पर माँ ने एंजेला को बताया कि बिहू एक कृषि आधारित त्योहार है। भारत में जनसंख्या का एक बड़ा हिस्सा किसानों का है। असम में बिहू साल में तीन बार मनाया जाता है।
पृष्ठ संख्या 77।
सबसे पहले जब किसान बीज बोते हैं, फिर जब वे धान रोपते हैं और फिर तब जब खेतों में अनाज तैयार हो जाता है। एंजेला कार से उतरी, वहाँ आसपास उत्सव जैसा माहौल देखकर वो हतप्रभ थी। वहाँ एक बड़े से बरगद के पेड़ के नीचे मंच बनाया गया था। वो जगह लोगों से भरी हुई थी। एंजेला ने एक पेड़ के नीचे एक साथ इतने लोगों को पहले कभी नहीं देखा था। वहाँ खुले आसमान के नीचे लोगों के बीच बैठकर उसे ऐसा लग रहा था जैसे वो आश्चर्यजनक रूप से किसी टाइम मशीन में आकर बैठ गई हो। <laughs> या क्या वो उस वक्त किसी सपनों की दुनिया में थी? वो मंत्रमुग्ध होकर वहाँ लड़के लड़कियों को Basant Ritu के आगमन पर नृत्य करते देख रही थी। एंजेला ने इस बात पर ध्यान दिया कि लड़कों ने वाद्य यंत्र ले रखे हैं और लड़कियों ने लाल और बादामी रंग की गहरी डिज़ाइन वाली खूबसूरत पोशाक पहन रखी है। वे सभी काफ़ी रंगीन और मस्त लग रहे थे। उनका हिलता डुलता शरीर हाथ पैर की हलचल से समझ आ रहा था कि वे Mauj -Masti के नृत्य में खोए हुए हैं। उसकी इच्छा हुई कि वो भी अपने घर पर बसंत के आगमन पर ऐसे ही नृत्य करेगी।
पृष्ठ के निचले भाग में असम के लोक नृत्य बिहू का चित्र बना है। पृष्ठ संख्या 78।
बिहू नृत्य और इसके उत्सव से अचंभित एंजेला और उसके परिवार ने इसके साथ-साथ लजीज पकवानों का पूरा आनंद लिया। जब वे वापस लौटे, तब माँ ने एंजेला से पूछा कि उसे बिहू कैसा लगा। एंजेला के मन में कई तरह के विचार चल रहे थे। उसे अच्छा लगा कि इस उत्सव और नृत्य दोनों को ही बिहू कहा जाता है। उसने माँ से पूछा कि क्या संगीत और नृत्य सिर्फ़ त्योहारों पर ही होते हैं? माँ ने बताया, पूरी दुनिया की संस्कृतियों में लोग नृत्य और संगीत से अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हैं। खास तौर से भारत में बहुतायत ऐसा होता है। असम का बिहू नृत्य ग्रामीण जनजीवन के साथ-साथ फ़सल लगाने से लेकर बसंत के आगमन तक से जुड़ा हुआ है। एंजेला की माँ अगले कुछ दिन Documentry के तथ्य जुटाने और साक्षात्कार लेने में व्यस्त रहीं। एंजेला ने काफ़ी सारी बातों पर दूर से ही गौर किया। उसने महसूस किया कि Landon के जीवन से यहाँ सब कुछ कितना अलग था। उसे अपनी माँ पर गर्व हुआ। वे एक वैज्ञानिक कहानीकार की तरह हैं जो अपनी फ़िल्मों के द्वारा बहुत सी चीज़ें एक साथ दिखाते हैं।
पृष्ठ के मध्य भाग में एंजेला के माँ का चित्र है, जिसके हाथ में कैमरा है।
अगले दिन वे उत्तरी असम की तरफ़ रवाना हुए, जहाँ सभी सत्रों अर्थात मठों की पीठ है। वे सभी एक सत्र के पास रहने के लिए जाने वाले थे और सत्रिया नृत्य का Fimankan करने वाले थे। जब वे दक्षिणापथ सत्र पहुँचे, तब वहाँ उनकी मुलाकात रीना सेन से हुई, जो असम की एक जानी मानी लेखिका हैं। उस हफ़्ते उन लोगों को रीना सेन के घर पर ही रुकना था। रीना आंटी की एक बिटिया थी, अनु। अनु और एंजेला ने तुरंत एक दूसरे की तरफ़ देखा।
पृष्ठ के निचले भाग में माजुली में स्थित दक्षिणापथ सत्र का सेंक्टोरियम का चित्र है। पृष्ठ संख्या उनासी। इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में असम के लोक नृत्य बिहू का एक और चित्र है।
उन दोनों की ही उम्र दस साल थी। दोनों ने अंग्रेज़ी में बातचीत शुरू की। अनु ने एंजेला को कुछ असमिया शब्द भी सिखाए। एंजेला को अनु के खिलौने बहुत अच्छे लगे, जो थोड़े अलग तरह के थे। गुड़िया, लकड़ी के खिलौने और नारियल की जटा से बने घर।
कितने अनोखे खिलौने! उसने Landon में ऐसे खिलौने कभी नहीं देखे थे। अनु का पसंदीदा खिलौना लकड़ी का बना तीर कमान था, जिसे लेकर उसे राम बनना बहुत अच्छा लग रहा था। एंजेला उसकी विरोधी बनी थी, शक्तिशाली रावण। वे एक साथ खेल रहे थे। उस कूद फांद और लड़ाई का कोई अंत नहीं था। एंजेला और अनु ने देखा कि अलेक्जेंड्रा ने Vaishnav math के सभागार में नृत्य कर रहे युवा साधुओं का Fimankan किया। एंजेला आश्चर्य से सोच रही थी कि क्या सत्रिया नृत्य सिर्फ़ लड़कों और पुरुषों के लिए है? एंजेला और अनु सोच रहे थे कि काश वे भी इन युवा साधुओं की तरह गा सकते, नृत्य कर सकते और छद्म युद्ध लड़ सकते। माँ ने एंजेला को बताया कि 20वीं शताब्दी के मध्य में कुछ साधु मठों से बाहर आकर पुरुषों और महिलाओं को सत्रिया नृत्य सिखाने लगे। शुरू में ऐसे साधुओं को मठों से निकाल दिया गया, लेकिन आधुनिक दौर में महिला सत्रिया कलाकारों के लिए मंच पर नृत्य करना आम बात हो गई है। उस रात माँ महिला सत्रिया नृत्यांगनाओं का Fimankan करने वाली थीं।
पृष्ठ संख्या 80।
एंजेला बहुत उत्साहित थी। उसने रीना आंटी से आग्रह किया कि वे अनु को भी सत्रिया नृत्य में महिला नृत्य को देखने के लिए साथ आने दें। आंटी ने स्वीकृति दे दी। उस रात अनु और एंजेला सत्रिया नृत्य देखने गए, जिसमें भगवान विष्णु के दो द्वारपालों जय विजय की कहानी थी। पर्दा उठा और एंजेला ने देखा कि सफ़ेद पगड़ी नुमा टोपी में दो महिलाएँ नृत्य और नाटक की शैली में कमाल का अभिनय कर रही हैं। जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ी, उन दोनों ने देखा कि किस तरह जय और विजय ने कई बड़े ऋषियों को भगवान विष्णु से मिलने नहीं दिया, क्योंकि उस वक्त भगवान विष्णु सो रहे थे। वे ऋषि नाराज़ हो गए। उन्होंने जय विजय को असुर बनने का Shraap दे दिया। भगवान विष्णु की नींद जब टूटी, तब उन्हें अपने द्वारपालों को बचाने के लिए आना पड़ा। उन्होंने वचन दिया कि वे जय और विजय को मारकर उन्हें Shraap से बचा लेंगे। बाद में जय और विजय दोबारा भगवान विष्णु के द्वारपाल बने। एंजेला को ये कहानी नाटकीय और दिलचस्प लगी। सत्रिया महिला नृत्यांगनाओं ने जिस प्रकार की शक्ति, बल और आकर्षण प्रदर्शित किया, वो अद्भुत था।
एंजेला को लगा कि उन महिला कलाकारों की Prastuti सत्रिया नृत्य करने वाले पुरुष कलाकारों से भी बेहतर थी। इसके बाद के दिनों में अनु और एंजेला के ख्यालों में बस सत्रिया नृत्य ही घूम रहा था। उन दोनों ने स्वर्ग के द्वारपाल जय विजय की तरह हथियार और तलवार चलाते हुए नृत्य किया। अलेक्जेंड्रा बच्चों की इस उत्सुकता को समझ गई और वे उन्हें सत्रिया कलाकारों के होने वाले साक्षात्कार में साथ लेकर गईं। एंजेला और अनु बहुत खुश थीं। उन नृत्यांगनाओं के नाम प्रिया और रीता थे। वे लड़कियों को सत्रिया और बिहू की कुछ खूबसूरत मुद्राएँ और बारीकियाँ सिखा रही थीं।
पृष्ठ के निचले भाग में एक स्त्री का नृत्य की मुद्रा वाला चित्र है। पृष्ठ संख्या इक्यासी।
एंजेला अत्यधिक प्रसन्न थी। वापस लौटने के बाद भी वो चलने, खाना खाने और यहाँ तक कि खेलने के दौरान भी नृत्य करती रही। वापस Landon जाने के बाद वो उन सभी रिकॉर्डिंग्स को देखती रही जो उसकी माँ ने रिकॉर्ड की थी। पूरे उत्साह के साथ वो असम की समृद्ध नृत्य Prampara को याद करती रही। रंग बिरंगा सत्रिया और आनंदित करने वाला बिहू। माँ उसकी गहरी रुचि को समझ गई और उन्होंने पापा के साथ मिलकर एंजेला के लिए असमी नृत्य पर एक शानदार योजना तैयार की। एंजेला ने Landon में अपनी कक्षा में स्वयं किए गए नृत्य की वीडियो रिकॉर्डिंग के साथ उसका प्रदर्शन किया। उसके सहपाठियों और शिक्षकों को ये बहुत पसंद आया। एंजेला इस बात से बहुत Romanchit थी कि वो असम के खूबसूरत नृत्यों की झलक उन सभी को दिखा पाई। उसे बहुत अच्छा लग रहा था। माँ को भी हर बार ऐसे ही अच्छा लगता होगा जब वे कोई फ़िल्म बनाती होंगी। अब एंजेला के पास अपने लिए असम के नृत्यों, बिहू और सत्रिया के साथ अपना खुद का मनोरंजन था। लेखिका जया मेहता, अनुवादक शिवेंद्र कुमार सिंह।
लेखिका से परिचय। जया मेहता एक नृत्यांगना है, लेखिका हैं, शिक्षिका हैं और आप जैसे बच्चों की मित्र भी हैं। इसीलिए तो वे इतनी सरलता से आपके लिए भारतीय नृत्यों की सुंदरता और बारीकियों को शब्दों में पिरो लेती हैं। इनका जन्म 1977 में हुआ। ये पाठ उनके भारतीय नृत्यों से जुड़ी एक पुस्तक नृत्य katha से लिया गया है, जिसका Hindi अनुवाद शिवेंद्र कुमार सिंह ने और चित्रांकन सुरबा नतालिया ने किया है। जया मेहता स्वयं भी ओडिसी नृत्य में पारंगत हैं और कई वर्षों से देश विदेश में नृत्य प्रस्तुतियाँ दे रही हैं।
पृष्ठ के अंतिम हिस्से में लेखिका जया मेहता का वृत्ताकार गोले में चित्र है। पृष्ठ संख्या बयासी।
पाठ से आइए अब हम इस पाठ को थोड़ा और निकटता से समझ लेते हैं। आगे दी गई गतिविधियाँ इस कार्य में आपकी सहायता करेंगी।
मेरी समझ से क यहाँ दिए गए प्रश्नों का सटीक उत्तर कौन सा है, उसके सामने तारा बनाइए। एक, माँ अलेक्जेंड्रा के बारे में कौन सा कथन सत्य है? एक, वे असम के जीवन के बारे में बहुत कुछ जानती थीं। दो, उन्हें असम, बिहू और सत्रिया नृत्य से बहुत प्रेम था। तीन, उन्होंने एंजेला को कुछ असमिया शब्द भी सिखाए। या चार, वे अपने कार्य में सहायता के लिए बेटी को लाई थीं। इस कथन में से जो सबसे सटीक उत्तर है उसके सामने तारा बनाइए। दो, अनु और एंजेला ने तुरंत एक दूसरे की तरफ देखा। क्यों? एक, अनु के पास खिलौने थे। दो, दोनों की आयु एक समान थी। तीन, दोनों को अंग्रेजी भाषा आती थी। या चार, एंजेला अनु से असमिया भाषा सीखना चाहती थी। ख, अब अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए और कारण बताइए कि आपने ये उत्तर ही क्यों चुने। मिलकर करें मिलान। पाठ में से कुछ शब्द चुनकर स्तंभ एक में दिए गए हैं, उनसे संबंधित वाक्य स्तंभ दो में दिए गए हैं। अपने समूह में इन पर चर्चा कीजिए और रेखा खींचकर शब्दों का मिलान उपयुक्त वाक्यांशों से कीजिए। इसके लिए आप शब्दकोश, इंटरनेट या अपने शिक्षकों की सहायता ले सकते हैं। पृष्ठ संख्या तिरासी। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के दो भाग हैं, स्तंभ एक और स्तंभ दो। स्तंभ के नीचे लिखा है एक सत्र, दो बोहाग बिहू, तीन Landon, चार गुवाहाटी, पांच ब्रिटिश अकादमी और छह बीसवीं शताब्दी। और स्तंभ दो के नीचे लिखा है एक ग्रेगरी कैलेंडर के अनुसार एक जनवरी 1901 से 31 दिसंबर 2000 तक का समय। दो यूनाइटेड किंगडम और इंग्लैंड की राजधानी। तीन यूनाइटेड किंगडम देश की एक सरकारी संस्था। चार असम में मनाया जाने वाला एक त्योहार। ये असम में नए साल की शुरुआत और बसंत के आगमन का प्रतीक है। पांच भारत के असम राज्य का एक Pracheen और सबसे बड़ा नगर है। और छह ये असम के मठ हैं। इनकी संख्या 500 से भी ज्यादा है। ये पूजा पाठ और धार्मिक गतिविधियों के स्थान हैं। सत्रिया नृत्य की उत्पत्ति इन्हीं सत्रों में हुई है। अब आपको स्तंभ एक का स्तंभ दो से उचित मिलान करना है।
पंक्तियों पर चर्चा।
पाठ में से चुनकर कुछ पंक्तियाँ यहाँ दी गई हैं। इन्हें ध्यान से पढ़िए और इन पर विचार कीजिए। आपको इसका क्या अर्थ समझ में आया? अपने विचार अपनी कक्षा में साझा कीजिए और लिखिए। क। असम भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में है, जिसे अपने वन्य जीवन, रेशम और चाय के बागानों के लिए जाना जाता है। इसके साथ असम में नृत्य की भी एक समृद्ध Prampara है। ख। पूरी दुनिया की संस्कृतियों में लोग नृत्य और संगीत से अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हैं।
पृष्ठ संख्या चौरासी। सोच विचार के लिए निबंध को एक बार फिर से पढ़िए और इनके बारे में पता लगाकर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। क, एंजेला के मन में कई तरह के विचार चल रहे थे। उसके मन में कौन-कौन से विचार चल रहे होंगे? ख, बिहू एक कृषि आधारित त्योहार है, कैसे? ग, ऐसा लगता है कि भारत से जाने के बाद भी एंजेला के मन में असम ही छाया हुआ था। पाठ से इस कथन के समर्थन के लिए कुछ उदाहरण खोजकर लिखिए। घ, समय के बदलने के साथ-साथ सत्रिया नृत्य की Prampara में क्या बदलाव आया है?
निबंध की रचना। गुवाहाटी के एक होटल में सामान्य होने के बाद वे उसी शाम पास के एक गाँव मलंग में गए। गाँव पहुँचने पर माँ ने एंजेला को बताया कि बिहू एक कृषि आधारित त्योहार है। असम में बिहू साल में तीन बार मनाया जाता है। इन वाक्यों में बिहू और असम का ऐसा रोचक और सरस वर्णन किया गया है कि लगता है मानो हम कोई कहानी पढ़ रहे हैं। इस निबंध में वस्तु, घटना, प्रदेश आदि का वर्णन किया गया है। इसमें जो कुछ भी स्वयं देखा गया है, उसका वर्णन किया गया है। इस प्रकार के निबंधों में घटनाओं का एक क्रम होता है। इनमें आम जीवन की बातें होती हैं। इनकी भाषा सरल होती है। उदाहरण के लिए होली, दीपावली आदि के बारे में बताना। इस पाठ को एक बार फिर से पढ़िए और इसकी बनावट पर ध्यान दीजिए। इस पाठ की विशेषताएँ पहचानिए और अपनी कक्षा में साझा कीजिए और लिखिए। इस पाठ में Landon से यात्रा शुरू करने से लेकर वापस Landon पहुँचने तक के अनुभवों का वर्णन किया गया है।
पृष्ठ संख्या पिचासी। अनुमान या कल्पना से अपनी कक्षा में चर्चा कीजिए। क, बिहू नृत्य और इसके उत्सव से अचंभित एंजेला और उसके परिवार ने इसके साथ-साथ लजीज पकवानों का पूरा आनंद लिया। एंजेला और उसका परिवार बिहू नृत्य और उसके उत्सव को देखकर अचंभित क्यों हो गया? ख, जब तक एंजेला कुछ समझ पाती, तब तक वो Landon से नई दिल्ली होते हुए गुवाहाटी की उड़ान पर थी। एंजेला और उसकी माँ अलेक्जेंड्रा ने भारत की यात्रा से पहले कौन-कौन सी तैयारियाँ की होंगी? ग, वहाँ एक बड़े से बरगद के पेड़ के नीचे मंच बनाया गया था। बिहू नृत्य के लिए बरगद के पेड़ के नीचे मंच क्यों बनाया गया होगा?
शब्दों की बात। यहाँ शब्दों से जुड़ी कुछ गतिविधियाँ दी गई हैं। इन्हें करने के लिए आप शब्दकोश, अपने शिक्षकों और मित्रों की सहायता भी ले सकते हैं। असम से जुड़े शब्द। इस पाठ में अनेक शब्द ऐसे हैं जो असम से विशेष रूप से जुड़े हैं। अपने समूह में मिलकर उन शब्दों की पहचान कीजिए। इसके बाद उन्हें यहाँ दिए गए स्थान पर लिखिए। संकेत, असम के नृत्य, त्योहार, भाषा आदि।
पृष्ठ संख्या छियासी। पृष्ठ के ऊपरी भाग में एक सूरज का चित्र है, जिस पर असम लिखा है और उसके चारों ओर छह बादलों का चित्र है। अब आपने असम से जुड़े अन्य बातें इन बादलों पर लिखनी हैं। तीन बिहू। असम में बिहू साल में तीन बार मनाया जाता है। पाठ के निचले भाग में तीन बार मनाए जाने वाले बिहू के त्योहार के तीन चित्र हैं। पहले चित्र के नीचे लिखा है, रोंगाली या बोहाग, बैसाख सामान्यतया अप्रैल में। दूसरे चित्र के नीचे लिखा है, भोगाली या माघ माघ सामान्यतया जनवरी में। और तीसरे चित्र के नीचे लिखा है, कोंगाली या काटी, कार्तिक सामान्यतया अक्टूबर में। पृष्ठ संख्या सत्तासी। क, एंजेला और उसकी माँ अलेक्जेंड्रा कौन से बिहू के अवसर पर भारत आए थे? लिखिए। ख, तीनों बिहू के लिए लिखिए कि उस समय किसान खेतों में क्या कर रहे होते हैं।
पाठ से आगे आपकी बात। अपने समूह में चर्चा कीजिए। क, रीना आंटी की एक बिटिया थी, अनु। यहाँ पर बिटिया शब्द रेखांकित है। बिटिया का अर्थ है बेटी। बेटी को प्यार से बुलाने के लिए और स्नेह जताने के लिए बिटिया शब्द का प्रयोग भी किया जाता है। बिटिया जैसा ही एक अन्य शब्द बिट्टो भी है। आपके घर में आपको प्यार से किन-किन नामों से पुकारा जाता है? ख, आपके नाम का क्या अर्थ है? आपका नाम किसने रखा? पता करके बताइए। ग, वे एक साथ खेल रहे थे। आप कौन-कौन से खेल अपने मित्रों के साथ मिलकर खेलते हैं? बताइए। घ, असम में नृत्य की भी एक समृद्ध Prampara है। आपने इस पाठ में बिहू और सत्रिया नृत्यों के बारे में तो पढ़ा है। आपके प्रांत में कौन-कौन से नृत्य प्रसिद्ध हैं? आपको कौन सा नृत्य करना पसंद है?
पूर्वोत्तर की यात्रा। असम भारत के पूर्वोत्तर भाग में स्थित है। असम के अतिरिक्त पूर्वोत्तर भारत में सात अन्य राज्य भी हैं। आपको अवसर मिले तो इनमें से किसी राज्य की यात्रा कीजिए। आठ राज्यों के नाम हैं अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा, नागालैंड, मणिपुर और असम।
मानचित्र के लिए देखें H T T P S colon double slash survey of India dot G O V dot in slash pages slash political dash map dash of dash India.
पृष्ठ संख्या अट्ठासी। टाइम मशीन। उसे ऐसा लग रहा था जैसे वो आश्चर्यजनक रूप से किसी टाइम मशीन में आकर बैठ गई हो। क्या आपने पहले कभी टाइम मशीन का नाम सुना है? टाइम मशीन ऐसी काल्पनिक मशीन है जिसमें बैठकर बीते हुए या आने वाले समय की दुनिया में पहुंचा जा सकता है। टाइम मशीन को अभी तक बनाया नहीं जा सका है, लेकिन अनेक लेखकों ने टाइम मशीन के बारे में कहानियां लिखी हैं। अनेक फिल्मकारों ने इसके बारे में फिल्में बनाई हैं। क, यदि आपको टाइम मशीन मिल जाए तो आप उसमें बैठकर कौन से समय में और कौन से स्थान पर जाना चाहेंगे? क्यों? ख, आपको यदि कोई ऐसी वस्तु बनाने का अवसर मिले जो अभी तक नहीं बनाई गई है तो आप क्या बनाएंगे? क्यों बनाएंगे? ग, क्या आपने कभी किसी संग्रहालय की यात्रा की है? संग्रहालय ऐसा स्थान होता है जहां विभिन्न कालों की Pracheen वस्तुएं देखने को मिलती हैं। कभी-कभी संग्रहालय की यात्रा भी टाइम मशीन की यात्रा जैसी लगती है। अवसर मिले तो आप भी किसी संग्रहालय की यात्रा अवश्य कीजिए और उसके बारे में कक्षा में बताइए।
खिलौने विभिन्न प्रकार के। एंजेला को अनु के खिलौने बहुत अच्छे लगे, जो थोड़े अलग तरह के थे। क, अनु के खिलौने कैसे थे? Landon में एंजेला के खिलौने कैसे रहे होंगे? ख, आप घर पर कौन-कौन से खिलौनों से खेलते रहे हैं? उनके नाम बताइए। ग। भारत के प्रत्येक प्रांत में हाथ से बच्चों के अनोखे खिलौने बनाए जाते हैं। आपके यहाँ बच्चों के लिए हाथ से बने कौन-कौन से खिलौने मिलते हैं? घ। भारत के बच्चे स्वयं भी अपने लिए अनोखे खिलौने बना लेते हैं। आप भी तो कागज, मिट्टी आदि से कोई न कोई खिलौना बनाना जानते होंगे। आप अपने हाथों से बनाए किसी खिलौने को कक्षा में लाकर दिखाइए और उसे बनाने का तरीका सबको सिखाइए।
पृष्ठ संख्या नवासी। इस पृष्ठ के ऊपरी हिस्से में पाँच विभिन्न प्रकार के खिलौनों का चित्र है।
पत्र। क। मान लीजिए आप एंजेला हैं। आप Landon लौट चुकी हैं और आपको भारत की बहुत याद आ रही है। अपनी सखी अनु को पत्र लिखकर बताइए कि आपको कैसा अनुभव हो रहा है।
इस पृष्ठ के मध्य भाग में एक पत्र का चित्र है। इस पृष्ठ के निचले भाग में पत्र लिखने के लिए रिक्त स्थान दिया गया है। पृष्ठ संख्या नब्बे।
ख। आप जानते होंगे कि पत्र लिखने के लिए आवश्यक सामग्री जैसे पोस्ट कार्ड, अंतर्देशीय लिफाफे आदि डाकघर से खरीदे जा सकते हैं। संभव हो तो आप भी अपने घर के पास के डाकघर में जाइए और एक पोस्ट कार्ड खरीदकर पत्र लिखने के लिए उसका उपयोग कीजिए। ग। क्या आपने कभी डाक टिकट देखा है? संसार के सभी देश डाक टिकट जारी करते हैं। भारत का डाक विभाग भी समय-समय पर डाक टिकट जारी करता है। डाक टिकट किसी देश की संस्कृति के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी भी उपलब्ध कराते हैं। इसलिए अनेक लोग देश-विदेश के डाक टिकटों को एकत्रित करना पसंद करते हैं।
पृष्ठ के दाईं तरफ़ एक अंतर्देशीय लिफाफे और उसके नीचे एक पोस्ट कार्ड का चित्र है।
और पृष्ठ के निचले भाग में भारत के विभिन्न लेखकों के सम्मान में जारी किए गए कुछ डाक टिकटों के चित्र दिए गए हैं। इन्हें ध्यान से देखिए।
पृष्ठ के निचले भाग में पंद्रह विभिन्न डाक टिकटों का चित्र है। पृष्ठ संख्या इक्यानवे। इस पृष्ठ के ऊपरी हिस्से में छह विभिन्न डाक टिकटों का चित्र है।
क। आपको इनमें से कौन सा डाक टिकट सबसे अच्छा लगा और क्यों? ख। डाक टिकटों पर लेखकों के बारे में कौन-कौन सी जानकारी दी गई है?
आज की पहेली।
आज हम आपके लिए लाए हैं कुछ असमिया पहेलियाँ। हो सकता है इनमें से कुछ पहेलियों को पढ़कर आपको लगे, अरे, ये पहेली तो मेरे घर भी बूझी जाती है। तो कुछ पहेलियाँ आप पहली बार बूझेंगे। तो आइए आनंद लेते हैं इन Rang- Birangi पहेलियों का। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के चार भाग हैं। पहले भाग में लिखा है क्रम संख्या, दूसरे भाग में लिखा है असमिया पहेली, तीसरे में लिखा है Hindi पहेली और चौथे में लिखा है संकेत। आइए अब हम तालिका पढ़ते हैं। क्रम संख्या एक, असमिया पहेली, हाथीर दांत कदमर पात। Hindi पहेली, हाथी के दांत सी कदम्ब के पात सी। संकेत संकेत में यहाँ पर एक सब्जी का चित्र है। क्रम संख्या दो, असमिया पहेली, पानी आसे मांस नाई, हाबी आसे बाघ नाई। Hindi पहेली, पानी है पर मछली नहीं, जंगल है पर बाग नहीं। संकेत, यहाँ पर एक फल का चित्र है। क्रम संख्या तीन, असमिया पहेली, आई बुलिले नेलागे, बोपाई बुलिले लागे। Hindi पहेली, लग लग कहे तो ना लगे, बेलग कहे लग जाए। संकेत, यहाँ पर शरीर के एक भाग का चित्र है। क्रम संख्या चार, असमिया पहेली, सय चरण कृष्ण वरण, पेट काट लेऊ नाई मरण। Hindi पहेली, काला तन और छह हैं चरण, पेट कटे पर भी ना मरण। संकेत, यहाँ पर एक कीट का चित्र है। पृष्ठ संख्या बानवे।
झरोखे से असम भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में है, जिसे अपने वन्य जीवन, रेशम और चाय के बागानों के लिए जाना जाता है। आपने पढ़ा है कि असम का रेशम, जिसे मूँगा सिल्क भी कहा जाता है, क्या आप जानना चाहते हैं ये क्या है, कैसे बनता है और क्यों प्रसिद्ध है? हाँ, तो पढ़िए आगे।
असम का सुप्रसिद्ध मूँगा सिल्क। कुछ वर्ष पूर्व मेरी नियुक्ति गुवाहाटी हवाई अड्डे पर हुई थी। वहाँ पर प्राय मैं महिलाओं को एक विशेष प्रकार की आकर्षक साड़ी पहने देखता था। ये साड़ी सदैव भूरे सुनहरे रंग की झिलमिली सी होती थी। उस पर अधिकतर पारंपरिक ढंग से लाल या काली बॉर्डर तथा हरे, लाल अथवा पीले रंग से बूटों आदि की कढ़ाई रहती थी। कुछ समय पश्चात जब मैं असम के एक विवाह समारोह में गया तो वहाँ भी अधिकतर महिलाएँ उसी प्रकार की अन्य चमकीली भूरी सुनहरी साड़ियाँ पहनकर आई थीं।
अनेक पुरुषों ने भी उसी प्रकार के भूरे सुनहरे रंग के कुर्ते पहने हुए थे। बस केवल रंगों में हल्के या गहरे का अंतर था। मैंने अपने एक असमी मित्र से पूछा कि ये कैसा भूरा चमकीला कपड़ा है? मित्र ने बताया कि ये भूरा नहीं, बल्कि सुनहरा है। ये असम की सुप्रसिद्ध मूँगा सिल्क है, जो सभी प्रकार के रेशमों में सबसे महँगा होता है। मूँगा का असमिया भाषा में अर्थ है पीला या गहरा भूरा, और इसकी सबसे बड़ी विशेषता है कि संपूर्ण विश्व में ये केवल असम तथा देश के पूर्वोत्तर राज्यों में ही तैयार होता है। ये असम को प्रकृति द्वारा दिया गया अनमोल और अद्वितीय उपहार है। मित्र ने यह भी बताया कि मूँगा सिल्क की साड़ियों की एक खूबी यह है कि अन्य रेशमी कपड़ों के विपरीत इनको ड्राई क्लीन कराने की आवश्यकता नहीं होती है, बल्कि उन्हें घर पर ही धोया जा सकता है। हर धुलाई के बाद इनका निखार बढ़ता ही जाता है। एक साड़ी औसतन 50 वर्ष तक खराब नहीं होती है। ऐसा माना जाता है कि मूँगा रेशम सभी प्रकार के प्राकृतिक रूप से तैयार किए जाने वाले कपड़ों में सबसे मज़बूत होता है। इसके अलावा इसे गर्मी या सर्दी किसी भी मौसम में पहना जा सकता है। असम के लोगों का मानना है कि मूँगा सिल्क के कपड़ों में अनेक औषधीय गुण भी होते हैं। लेखक बिमल श्रीवास्तव, स्रोत पत्रिका, अप्रैल 2008
इस पृष्ठ के निचले भाग में असम के सुप्रसिद्ध मूँगा सिल्क से बनी साड़ियों का चित्र है।
पृष्ठ संख्या तिरानवे।
साझी समझ। आपको इस लेख में दी गई कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी? क्यों? अपने समूह में बताइए।
खोजबीन के लिए असम सहित पूर्वोत्तर भारत के बारे में आप और जान सकते हैं और भारत के पारंपरिक लोक संगीत का आनंद भी ले सकते हैं, जिन्हें इंटरनेट कड़ियों तथा क्यूआर कोड की सहायता से पढ़ें, देखें व समझें। एक, असम बिहू लोक नृत्य। एक, असम बिहू लोकगीत। दो, सत्रिया नृत्य। तीन, मणिपुरी नृत्य। चार, भारत के लोक नृत्य। पाँच, पूर्वोत्तर राज्यों के लोक नृत्य। छह, भाषा संगम असमिया। और सात, मुकोली बिहू।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्यपुस्तक Malhaar. वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ममता मलकानी, ध्वन्यांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग कुसुमलता और चेतना शर्मा, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा Prastuti C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.